मंच पर अमित्सा भासड दे रहे थे भासड देते हुए भी जो जो मॉलिटिक्स के पत्रकार है उनको पीटा जा रहा था उनको पीट पीट कर जो इस्टेज लगा हो था उसके पीछे कमरे में बंद कर दिया गया एक की रागव अपरकार्च जाते हैं दिवेदी हैं लेकिन बावजूद भी उनकी उनका चैरा जो है उनकी जो दाड़ी थी वो कुछ मुस्लिम टाइप लग रही थी इसलिए उन्हें मुल्ला आतंकवादी कहकर वहां के लोग उन्हें पीट रहे थे यह रागव खुद बता रहे हैं कल खुद मैं मोदी जी की राली में वहां पता है आप लोगों को बहुत जल्दी होती है किसी पर भी लेबल लगा देने की कल हम खुद पटना में मोदी जी की राली कवर कर रहे थे एक पत्रकार आये दिली से वह अमिस्टा की राली कवर कर रहे थे राय बरेली में राय बरेली में अमिस्टा की राली कवर करते क्योंकि ग्रामिर परवेश के अमूमन महिलाएं बहुत सिंपल बहुत साधारन होती हैं वो बात बात में बता देती हैं कि सौ सो रुपए तैंग किया गया है कुछ बोले हैं सब तीन सो मीला भाद शरे मोड़ तो ही लोग तो कई रहेद तीन सो मिले वाइद 443 है तुम्हार सॉमिले चलौ ठीक है कि यह बात मैं नहीं कह रही है कर आप मोललेटिक्स के चानल पर जा कर रागव दिवेधी ने उसको से और उसको खुद के उसमें वह हो क्या रही है और यह पहली बार नहीं है मेरे खुद के मिलाय उक्ता काई गई है और उन्होंने कभी शेसे बेंद्ट में進गें सैंट या फिर कॉंग्रेस के लिए सारी रैल्यू में जो भीड आती है वो कहीं न कहीं भाड़े पर बुलाई जाती है और कई बार जनता जो है वो नेता के प्रेम की वज़े से जाता है लेकिन जो हुआ है वो बहुत हैरान करने वाला है राघो को उसकी उनकी दाड़ी देखकर मु करती हो जाना पड़ता है आज मैं आपको बताने आई हूँ कि समय सवतन पत्रकारीता करना कितना मुश्किल है और सच दिखाना उससे भी मुश्किल है रागा दिवेदी जो है वो मॉलेटिक्स के चानल में पत्रकर है वो डिल्ली से जो है वो राइबरेली और अमेठी को जा रहा था उनको पीट पीट कर जो इस्टेज लगा हो था उसके पीछे कमरे में बंद कर दिया गया यह बात खुद रागव दिवेदी बता रहे हैं रागव दिवेदी ने और जो कुछ भी बताया है वो सुनते वग मुझे बहुत हैरानी होई क्योंकि मैं खुद इस फिल् करने के लिए और उनको इतना मारा इतना मारा कि वह बिहोश हो गया और जब वह बिहोश हो गया उसके बाद उनकी नीद उस समय खुली जब वह सरकारी एस्पताल के बैट पर लेटे हुए थे यह पूरी कहानी ऐसी है जिसमें रागव यह बताते हैं कि जब उनको पीटा ज कुछ इस्तमाल करके दिखा पाएं तो आपको दिखाएं नहीं तो आप उनके चैनल पर जाकर देखिएगा जब रागव को वहां के कारे करता और कुछ उपद्रवी लोग पीट रहे थे तो खाकी वर्दी के लोग कैमरे पर कैप्चर भी हुए हैं बकाइदा दो तीन के अफ्ता पर लेते हुए की जब उनको खीच कर ले जा रहे थे तो उन्होंने कई लोगों के हाथ पक्ड़े थे उसमें खाकी वर्दी के वो लोग भी थे जिनकी ड्यूटी थी कि उस पूरी लैरी को शांती पूरवक बनाएं उस पूरी रैलि रैली में कोई भी उपद्राव ना हो, रागों बता रहे हैं कि उन्होंने कई पुलिस वालों के हाथ पकड़े, कई पुलिस वालों से रिक्वेस्ट किया कि बचा लिजे, लेकिन कोई पुलिस वालों उनको बचाने की कोशिश नहीं किया, उसके बाद वो कई में इस्ट्रीम मीडिया क चैनलों का भी नाम लेकर बता रहे थे कि उन चैनलों के पत्रकारों पहुन्हों को भी उन्हों ने रिक्वेस्ट किया कि आप मेरी मदद कीजें क्योंकि वह मेन टिम्मीडिया थी ना जाने उन..." किस तरीके का दवाव कि मुझे नहीं दिखाते हैं सोच कर कù कि एक पत्रकार में किस तरीके का दो धड़ा बढ़ गया है कि यह वह ऐसा है वैसा वैसा है उस हे उसी विरादरी का एक एक सक्स पीटा जा रहा था और स्क्षर तक किया गया यह राग habitat बता रहे थे कि भीड़ वो रागव ये भी बताई कि उन्हें इतना बूरी तरीके से मारा गया है कि उनके पेट में और सीने में अभी भी बहुत जादा दर्द है दर्द से वो कहर रहे थे रो रहे थे और उन्होंने कहा कि मैं जो रो रहा हूं वो इसलिए नहीं रो रहा हू क्योंकि आप खुद सोच कर देखे कि एक पत्रकार को अब इस तरीके से देखा जा रहा है कि वो कि जाती किस धर्म किस मज़ब से आते हैं क्योंकि रागव अपरकार से आते हैं दिवेदी हैं लेकिन उसके बावजूद भी उनकी उनका चैरा जो है उनकी जो दाड़ी थी वो अजादी की लड़ाई लड़ी जा रही थी तो तलवारों के बल पर नहीं लड़ी जा रही थी कलंग के बल पर लड़ी जा रही थी आजादी में सबसे बड़ा रोल अगर किसी का था तो पत्रकारों का था पत्रकारों ने जनता के बीच में जागरुकता बढ़ाई थी आक पत्रकारों पर जंता का विश्वास खो गया है, isलिए खो गया है, क्योंकि हमारी नोड़ा के पत्रकारिता तो कभी जंता के उसूलों को जंता के मुद्धों को दिखाती नहीं, लेकिन जो सवतंध पत्रकार दिखाने के कोशिष करते हैं उन पर भीर जब आतूर हो तो यह में इस्ट्री मीडिया के लोग मदद भी नहीं करते हैं यह रागव बता रहे थे रागव के गले रूदे हुए थे वो रोते हुए बताए कि आज मेरा विश्वास सबसे पहले पुलिस से उड़ गया उसके बाद पत्रकारों से उड़ गया मेरी किसी ने मदद नहीं क तो उसे कैसा लग रहा होगा यह बात बिल्कुल साही है कि मैंने भी कई ग्राउंड रिपोर्ट की आध काई रियलियों को कवर किया है कल खुद मैं मोदी जी की रियली में मौहाँ मौजूद थी । खुद एक बवाल मैंने खुद देखा लेकिन लेकिन ये शुक्र की बात है कि मैं एक महिला हूँ तो मेरे उपर भी किसी ने कोई हाथ तो नहीं उठाया लेकिन मेरे आसपास जो और महिला पत्रकार मौजूद थी उनको भीड कैसे जैश्री राम का नारा लगा कर उनके पीछे जुन्ड बना कर उनको घेर कर उनकी अवाज को दबाने के कोशिश कर रही थी हो सकता है वह उनका एजंडा कुछ रहा हो वह कुछ और दिखाने आए हो लेकिन इस पूरे भारत में बोलने के आजादी तो सब के पास है ना अगर अगर कोई पक्ष दिखा रहा है तो कोई विपक्ष भी तो दिखाएगा ना लो कि इस पूरे देश में आप सभी को पता है कि जो बड़े वाले मीडिया घराने हैं वो दिन भार किस चीज के चरण बंदना में लगे हैं किसकी तारीफ करते हैं तो जो सोशल मीडिया है जो सदन पत्रकारिता है वो यही सिखाती है अगर पत्रकार है तो वो सबसे ज्यादा विपक्षी होगा यही हमारे सब्जेक्ट में हैं यही हमें सिखाया पढ़ाया और बताया गया है कि पत्रकार जो होता है वो सबसे ज्यादा विरोधी होता है सरकार का सबसे ज्यादा आलोचक होता है वही सवतन पत्रकार होता है यह बात पता नहीं क्यों लोग समझ नहीं पाते कल मोदी जी में में मौजूद थी वहां पर मैंने पहले मोदी-जी को ले कर जो जन-सलाब ही उसको गठाव था उसको और दिखा रहे थे कि कैसे देखेल लोग जो वह साही तो उसमें कुछ हुआ भी थे वो कह रहे थे कि मोजी जी ने दो करोड़ नौकरी का वादा किया था उन्होंने आज तक नहीं दिया मैं वहां मौजी जी से सवाल करूंगा इसलिए मैं वहां आया हूं उसके बाद कुछ लोग और ही कठा हुए जो अपनी बात कह रहे थे कुछ प पतर्कार हैं हम दोनों की बास सुनेंगे नहीं हम किसी भी पार्टी के प्यार्टीम थोड़ी है कि तारीफ दिखाएंगे कि दर्म ही होती ह покfeld को तो लोग महां पर मुझ पर भी दबाव बनाने के कोशिश न करी रहे थे कि आप जो है वो इन लोगों की बात कियो सुन रही है इनकी बात मत सुनिए यह मोदी जी कि रली है मोदी जी कि यह जनता है अगर आपका कोई मत है आपकी कोई धार्नना है, किसी सकते रखावार की थीक है। यह लोग तंत्रय इसमें सब को बोलने के अजादी होनी चाहिए एक तरफा बात नहीं होनी चाहिए लेकिन कल कुछ जो मैने अपने हांखों से देखा वो तब भी ठीक था लेकिन जो रागव बता रहे हैं वो हैरान करने वाली बात है कि बीड उनको पीट रही थी, वहाँ पे बहुत सारे लोग थे, पत्रकार मुझूद थे, मेनिस्ट्री मीड़े के पत्रकार मुझूद थे, रागव ने कई लोगों के हाथ पकड़ कर उनसे म मदद मांगी, लेकिन किसी ने उनकी मदद ने की, रागव पलट कर ये कहते हैं कि देखिए, आज मेरी बारी थी, कल आप की बारी होगी, ऐसा तो नहीं है कि अगर आग लगेगी तो एक ही घर जलेगा, आज हमारा जल रहा है, कल आप का जलेगा, इस तरीके की बात है, हैरा को पलट कर ये कहते हैं कि मैंने इससे पहले कई रहलियां कवर की हैं, कॉंगरस की कवर की हैं, बीएसपी की कवर की हैं, कई ऐसी रहलियां मैंने कवर की हैं, जिसमें कई लोग कई बार नराज भी हो जाते हैं, लेकिन कभी किसी ने हाथ नहीं, कभी कोई मारा नहीं, लेकिन आज की डाली कैसी है यह मैं आपको बता नहीं सकता, मैं आपको यह नहीं बता सकता कि जब 40-50 लोग आपको फीटते हैं तो आपको कैसा लगता है। यह बात समझ में आने वाली भी नहीं है कि जब एक भीड आपको इस तरीके से घेल ले जैसे आपको इमांस का टुकड़ा हैं और वो कुत्ते हैं आपको नोच खाने के लिए कठा हैं तो आप उसको एक्स्प्लेन नहीं कर सकते हैं वही बात रागव भी कह रहे थे एक स्वतं पत्रकार आपके लिए ही खबरे बनाते हैं हम सचाई निकाल कर आपके लिए लाते हैं कि आप जो है इस चीश को लेकर सतर्क ہو यह सावधान अगर आप अपना कोई मत बना रहे हैं तो वो पूरी निस्पक्षता के साथ बनाईए इसलिए हम लड़ते हैं आपके लिए आवाज उठाते हैं आखिर मैं एक बात कहना चाहती हूं कल जो मैंने अपनी आखों से देखा था मोदी जी किरली में उसमें भी मैं बात कहना चाहत हो हैं is आई कि अगर पक्ष को बोलने के आजादी है तो विपक्ष को बोलने की भी आजादी है तो आपना मान से किस थर इतना मत गिरा लिजे भक्ति मैं ठीक एलोग परियनेता हैं मोदी को लोक पसंद करते हैं उनकी नीतियों के वज़़य से पसंद करते तो आप उस पे हावी हो जाएं, आप उसकी अवास दबाने के लिए एक भीड ऐसी भीड बनकर पागल भीड बनकर उनका पीछा करने लगें, उसे दोडाने लगें, एक वीडियो है, एक वीडियो क्लिप है मेरे पास, जिसमें एक अंकल है, जिनको मैं खुद अपने हाथ से करते हुए पीछे कर रही थी क्योंकि वहां पर कम सक्रम तीन चार लड़किया थी और जगें बहुत कम थी और लोग और चिपक कर और उनके पास आ रहे थे, तो मैंने उनको धक्का दिया था, तो वहीं मैं बताना चाहती हूं, कि आप किसी को भी पसंद करिए, लेकिन अप भारत एक नई सोच की पूरी टीम आपके साथ खड़ी है रागाउजी, और एक बात मैं फिर से कहना चाहती हूं, कि स्वतन पत्रकारिता को आप प्लीस सपोर्ट करने के लिए रागाउजी के मुद्दे पर अवाज उठाए, नमस्ते, मैं पल्लवी हूँ, आप भारत एक मैं सोल्स बेक्राइब